दोस्तों स्वागत है आप सभी का। तो यहाँ पे ना आप सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आप में से बहुत से बच्चे पूछ रहे हैं, सर एमटीएस का रिजल्ट कब आएगा, सर एसीआई का रिजल्ट कब आएगा, सर अपकमिंग वैकेंसी कौन सी है। तो इन तीनों के ऊपर मैं आज आपको यहाँ पे चीज़ें बता देता हूँ। <clears throat> देखो एमटीएस का रिजल्ट की अगर मैं बात करूँ तो अगर आप यहाँ पे देखोगे जो ऐसे एमटीएस का जो डीवी था ना, डीवी इनका 10 सितंबर से 18 सितंबर के बीच में हो चुका है। कई कई जगह पे थोड़ा लेट भी हुआ था, तो 18 सितंबर में इनका हो चुका है। अक्टूबर और नवंबर भी आने वाला है, 18 नवंबर भी आने वाला है। दो महीने हो चुके हैं फाइनल रिजल्ट को। तो यहाँ पे अब क्या होगा, सबसे पहली चीज़ तो आपको पता है जो एमटीएस की जो पोस्ट थी आपकी 315, ये इससे पहले वाले में भी आई थी 2022 वाली में, ये 2023 वाली है ना, जिस जिसमें हम लोग अभी बात कर रहे हैं 2024 के लिए। तो ये आपका कौन सा वाला है, ये 2023 वाला है, जिसमें एमटी मोटर ट्रेड की वैकेंसी आई थी, है ना। ये पुराना वाला तो बच्चों ने ज्वाइन करके छोड़ भी दिया है वो वाला। तो स्टार्टिंग डेट क्या थी आपकी 14 अक्टूबर, क्लोजिंग डेट क्या थी आपकी 13 नवंबर। एग्जाम डेट आपका था 20 दिसंबर 2023। टीयर वन का रिजल्ट आया था 13 मार्च 2024 में। टीयर टू का एडमिट कार्ड आपका 24 अप्रैल में आ चुका था। और स्किल टेस्ट आपको कब हुआ था, यानी कि जो गाड़ी चलाने का जो टेस्ट था वो 6 मई से 17 जून के बीच में हुआ था। एग्जाम डेट एमटीएस की टीयर टू की 23 जून 2024 में हुई थी। एमटी का जो फाइनल रिजल्ट था वो 26 जुलाई 2024 को आया था। डीवी के लिए जो आपका एमटीएस का एसएमएस आया था वो 31 अगस्त को आया था। और आपकी जो एमटीएस का जो डीवी हुआ था वो 10 सितंबर से 18 सितंबर 2024 के बीच में हुआ है। तो एक साल का समय यहाँ पे आपका पूरा पूरा लग चुका है। ओके, अगर मैं बात करूँ तो, है ना, 14 अक्टूबर में ये फॉर्म आया था और 2023 में आज समथिंग यहाँ पे आपको चौदह ही आपको मिलेगी 16 नवंबर आज की डेट में। क्या आज के आज के टाइम पे क्या है, डेट है 16 नवंबर। तो यहाँ पे आपका क्या हो चुका है, देखो 13 नवंबर लास्ट डेट थी ना, तो एक साल का पूरा का पूरा कंप्लीट टाइम हो चुका है, लेकिन एमटीएस का यहाँ पे कोई भी रिजल्ट नहीं आया है। और मैं आपको बताता हूँ सबसे इम्पोर्टेंट चीज़, ठीक है, ऐसे एमटी जो पोस्ट थी ये वाली, इन बच्चों की ज्वाइनिंग हो चुकी है, ज़्यादातर बच्चों की ज्वाइनिंग हो चुकी है, कुछ बच्चों की ज्वाइनिंग रुकी होगी, उनका कुछ का एंटीसीडेंट है भी डॉक्यूमेंट में थोड़ा बहुत होगा। तो यहाँ पे एमटी दो बच्चों ने तो एमटी ज्वाइन करके छोड़ भी दिया, छोड़ भी दिया मतलब गए बीस पच्चीस दिन उसके बाद छोड़ दिया कि हम नहीं आ रहे ये वो बोल के। ओके, तो <clears throat> ऐसे एमटी आपकी ज्वाइनिंग हो चुकी है ज़्यादातर, और जिनके टच में मैं हूँ उनकी सबकी ज्वाइनिंग हो चुकी है, जिनका इंटरव्यू लिया था हम लोगों ने, जिनको पढ़ाया था, उन ज़्यादातर की तो सबकी ज्वाइनिंग हो चुकी है। अभी कई कई जगह पे रुकी हुई है। ओके, एमटीएस का रिजल्ट आपको भाई देखो, अब मैं एग्जैक्ट डेट तो कोई भी नहीं बता सकता है ना, आईबी है वो एग्जाम रिजल्ट बताने का मतलब है कि भाई मुझे ज़्यादा पता होगा, लेकिन ऐसा नहीं है, मुझे कैसे पता होगा, वो तो एक आईबी अपना खुद का वो निकाल देती है, है ना, इन्फॉर्मेशन कई बार इधर से उधर हो जाती है, वो अलग बात है, लीक हो जाती है, अदरवाइज तो कभी ऐसा लीक हो नहीं पाता। लेकिन फिर भी आप लोग को मैं बता देता हूँ, जैसे आपका यहाँ पे एमटीएस का भी आपको बहुत जल्द देखने को मिल जाए। क्या पता मैं ये वीडियो बना रहा हूँ कल या फिर आज रात को ही मैं आपको ये बोल दूँ कि रिजल्ट आ गया, कभी भी आ सकता है अब एमटीएस का रिजल्ट बहुत जल्दी, ठीक है, एक हफ्ते के अंदर अंदर में आपको रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। मैक्सिमम आपको पच्चीस से पहले तो दिख जाएगा। ACIO का रिजल्ट देखो क्या था, मैंने आपको बोला था कि चौदह पंद्रह तक आ जाएगा, है ना। चौदह पंद्रह बेसिकली वहाँ पे गलती तो नहीं है, लेकिन ना अट्ठाईस जो आपका अट्ठाईस तारीख तक तो वही चले, है ना, अट्ठाईस अक्टूबर तक तो आपके यहाँ पे क्या चले, आ, आपके बेसिकली अब हम बोलें तो यहाँ पे आपका क्या हो चुका है, सितंबर है, सॉरी, ओके, तो यहाँ पे आपका इंटरव्यू ही चले इसमें तो, है ना, तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात तो होगी नहीं आप लोगों को, ओके। तो अट्ठाईस अक्टूबर है, सितंबर नहीं है, अक्टूबर ही है, ओके, जब आप देख लेना, ठीक है। तो अभी तो बीस दिन भी नहीं हुए, अगर देखा जाएगा तो अठारह नवंबर को होंगे, है ना, अठारह नवंबर को बीस दिन होंगे। तो यहाँ पे अक्टूबर और नवंबर बीस दिन भी नहीं हुए हैं, तो अठारह अक्टूबर अट्ठाईस अक्टूबर तक तो यहाँ पे आपके वो चले थे। तो अब यहाँ पर रिजल्ट मेंटेन करना है, बनाना है, ओके। तो यहाँ पे आपका भाई अठारह नहीं बोल रहा हूँ मैं, मैं देखो आज भी आ सकता है रिजल्ट, कल भी आ सकता है, परसों भी आ सकता है, तो मैक्सिमम आप टेन डेज मान लो, क्योंकि ACIO को रिजल्ट जल्दी निकाल देंगे, एमटीएस का ही आएगा अभी तो फिलहाल पहले जल्दी, और उसके बाद आपका ACIO का देखने को मिल जाएगा। दोनों में से कोई भी पहले, क्योंकि ये एमटीएस का फाइनल बाकी है और ACIO का भी फाइनल रिजल्ट आना बाकी है। यहाँ पे अभी आपका बस अभी डीवी होगा, यहाँ पे डीवी भी आई थिंक हो चुका होगा, कहीं होगा डीवी होगा, ओके। और यहाँ पे तो इनका डीवी डीवी सब हो चुका है, बस इनका फाइनल रिजल्ट आना बाकी है एम एम टी एस का। और यहाँ पे आपका ये वाला है जो चक्कर, इसमें आपका फाइनल रिजल्ट आना बाकी है बस, है ना, ठीक है। ये आपका फाइनल रिजल्ट आएगा यहाँ पे आपको दस बारह दिन के अंदर ही देखने को मिल जाएगा। मैं भी ऐसा, मैं अभी दोबारा बोल रहा हूँ कि ऐसा भी हो सकता है कि मैं आज वीडियो बना रहा हूँ ये रिजल्ट वाली, और आज रात को ही आ जाए, कल भी आ जाए, परसों भी आ जाए, कभी भी आ सकता है, ओके। ऐसा नहीं होगा कि एक महीना लग जाएगा, बीस दिन लग जाएगा। आप लोग डेली मुझे मैसेज करते हो, कुछ बच्चों का तो ये डेली का हो चुका है कि सर रिजल्ट कब आ रहा है, रिजल्ट कब आ रहा है। अरे भाई तुम अपनी पढ़ाई करो, अपने पढ़ाई में देखो रिजल्ट कहाँ भागेगा, आएगा भी तो। आप तो ऐसा कर, आप लोग ऐसा कर देते हो कि रिजल्ट ये आपकी ज़िंदगी का आखिरी रिजल्ट है, इसके बाद आप कोई एग्ज़ाम दोगे नहीं। अरे भाई इसके बाद एक बहुत बड़ी ज़िंदगी पड़ी हुई है, इसमें होता है नहीं होता है, इसमें क्या दिक्कत है। हो भी गया तो अच्छी बात है, नहीं भी हुआ तो भी अच्छी बात है, इसमें एक रिजल्ट ही तो है। उसके लिए इतना सोचना क्यों है कि कब आएगा। सुबह ही सुबह बच्चे परेशान हो जाते हैं, रात को भी बच्चे परेशान रहते हैं कि रिजल्ट कब आएगा। अरे भाई आएगा, भाग के थोड़ी ना जाएगा। सबसे पहले जब आएगा मैं आपको सबसे पहले बता दूंगा, ये मेरी गारंटी है।
क्या करोगे रिजल्ट अगर आज रात को भी आ गया तो क्या होगा बताओ? ऐसा ज़िंदगी में क्या हो जाएगा जो तुम्हें आज रात को रिजल्ट दिख गया तो तुम्हारा पता नहीं क्या हो जाएगा। रोज मैसेज करना है कि सर रिजल्ट कब आ रहा है, रिजल्ट कब आ रहा है। भाई तुम अपनी दूसरे एग्जाम की तैयारी करो, ज़िंदगी में आगे देखो क्या करना है। सिर्फ इसी के भरोसे बैठे हो ऐसे मेरा एमटीएस बन जाऊँ, मैं ACIO बन जाऊँ। अच्छी बात है, आप आपने पेपर दिया है, आपने सब कुछ दिया है, अच्छी बात है, मेहनत करी है आपने। अब इसको छोड़ो, आगे बढ़ो दूसरी दूसरी चीज़ों में। हो जाएगा तो भी अच्छी बात है, नहीं होगा तो भी अच्छी बात है। हो भी जाएगा तो ऐसा तो होगा नहीं कि बहुत बड़ी चीज़ कर ली हमने, एक जॉब ही तो लगी है। नहीं भी हुआ तो उसमें क्या चीज़ है, नहीं भी हुआ था तो फिर क्या है, एक एक और एक और एग्जाम इसमें नहीं हुआ, बस इसमें यही तो बात होगी। अच्छी बात है, आपका रिजल्ट आएगा, सबसे पहले मैं वीडियो बना दूंगा आप लोगों के, जैसे रिजल्ट आएगा आपके मैं टेलीग्राम ग्रुप में डाल दूंगा, लिंक नीचे, वो ज्वाइन कर लेना, वो ज़िंदगी भर ज्वाइन रखना क्योंकि उसमें सबसे पहले अपडेट मिलती है। वहाँ भी डाल दूंगा मैं, वीडियो भी बना दूंगा, रिजल्ट आएगा चेक कर लेना पीडीएफ में अपना रोल नंबर, हो जाएगा, अच्छी बात है। शांत होकर बैठना, डीवी डीवी करा के अपना ज्वाइनिंग कर लेना। नहीं होगा जिसका वो भी शांत बैठना, दूसरे एग्जाम की तैयारी करना। दिन भर रिजल्ट रिजल्ट के चक्कर में मत रहो, ठीक है। ऐसा नहीं बोलना है कि रिजल्ट कब आ रहा, रिजल्ट कब आ रहा है, यार आ जाएगा जब भी आएगा। सारे वीडियो के नीचे लिखना है कि वीडियो कब आएगा, वीडियो वो क्या बोलते हैं, रिजल्ट कब आएगा, आ जाएगा, देख लेना क्या होगा, चार दिन, पाँच दिन, छः दिन, सात दिन, आठ दिन, दस दिन आ जाएगा, बीस दिन, एक महीना। अब ऐसा तो होगा नहीं कि भाई दस महीने बाद आएगा रिजल्ट, भाई पंद्रह बीस दिन के अंदर ही आ जाएगा रिजल्ट। और एग्जैक्ट डेट कोई भी नहीं बता सकता, ना मैं ना कोई और। कोई बता रहा है तो बेवकूफ़ बना रहा है एग्जैक्ट डेट। आईबी की इन्फॉर्मेशन निकालना बहुत ईजी नहीं होता, ठीक है। अपकमिंग वैकेंसी के बारे में बताता हूँ भाई, जो अभी छब्बीस साढ़े छब्बीस साल के हैं वो तो तैयार रहो, जिनका सत्ताईस हो चुका है अबव तो भाई मुश्किल है उनका, तो नहीं आ पाएगी नई वैकेंसी जो सत्ताईस साल तक की, जनरल की बात कर रहा हूँ, ठीक है भाई। अगले साल आपको एक और आईबी की वैकेंसी देखने को मिलेगी। किस में देखने को मिलेगी? या तो वो ACIO है या तो वो ऐसे एग्जीक्यूटिव है। क्यों है? क्योंकि ये बहुत से बच्चों ने छोड़ दिया है, अभी कुछ बहुत से बच्चे ये से ये भी बनेंगे, ठीक है, तो ये पद खाली हो जाएंगे। बहुत से बच्चे ACIO भी छोड़ देते हैं, ठीक है। तो ये आपका और ये आपका दोनों में से एक की वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। कब मिलेगी आपको? मे भी हो सकता है अगले साल आपको सिक्स मंथ के बाद देखने को मिल जाएगी अगले साल के, ठीक है। अगस्त, जुलाई अगस्त तक में आपको एक और IB ACIO की आईबी की वैकेंसी, ACIO और ऐसे एग्जीक्यूटिव में से एक वैकेंसी आपको मिलेगी। जिनका छब्बीस साल चल रहा है, अब होने वाला है, तो उनकी वो लोग तैयारी मत करो, जनरल वाले, ठीक है, उनके लिए कोई फ़ायदा नहीं है ये, क्योंकि इसमें लेट हो जाएगा काफ़ी, ओके। अब ACIO अगस्त में आता है, नवंबर में आता है, दिसंबर में आता है, वो डिपेंड करता है। लेकिन जिनका अभी पच्चीस साल है, चौबीस साल है, छब्बीस साल है, वो लोग तैयारी में लग जाओ, बाद में बोलना कि मेरा नहीं हुआ। भाई पेपर इतना हार्ड आता है कि फोर्टी सेवन गई है मेरिट, किसकी? ओबीसी की। अब नॉमिनेशन कितना गया होगा वो बात की बात है, ठीक है। थर्टी सिक्स वाले बच्चे का मैंने इंटरव्यू लिया है एसटी में, थर्टी सिक्स वाले बच्चे का, थर्टी सिक्स नंबर थे उस बच्चे के, इंटरव्यू लिया है मैंने। तो सोचो मेरिट कितनी कम गई होगी।
Fifty one fifty two something general की गई है, ठीक है। वो भी इसलिए है क्योंकि बच्चों से पूछा पाछा है, अदरवाइज तो कोई भी फिक्स नहीं होती। तो आप समझ लो पेपर का लेवल क्या होगा, तो पेपर की तैयारी बहुत ढंग से करना, ठीक है। और नीचे IB ACIO का free mock test, free previous year paper है, जाके उसको अटेम्प्ट करो, समझ में आ जाएगा पेपर कैसा आता है, ठीक है। तो आप तैयारी भी कर पाओगे, ठीक है। नेक्स्ट अपडेट जैसी आएगी, रिजल्ट आएगा, मैं बता दूंगा आपको। टिल then please उससे पहले मत बोलो रिजल्ट कब आएगा, रिजल्ट कब आएगा, अपने टाइम को कहीं और सदुपयोग में लगाओ, ठीक है। ये वीडियो मैंने बना दी है, बस मैं इस वीडियो में ये बोल रहा हूँ रिजल्ट का वेट मत करना, ठीक है। आ जाएगा, जल्दी आ जाएगा, बट अपने आप को इतना मत झोंक दो कि रिजल्ट रोज़ सुबह शाम रिजल्ट रिजल्ट कर रहे हो, उससे कोई फ़ायदा नहीं होने वाला, ठीक है। हाँ ठीक है, ठीक है, फिर बाय बाय एंड जय हिंद सभी को।